मैं प्रिंस कुमार आप से MI soap dispenser में संतूर हैंडवाश और कुछ इस तरह हैं कि hand sanitizer यूज़ करकर देखेंगे कि वो काम कर पाते हैं या नहीं तो देख तेरी इस वीडियो को तो आज हम इस वीडियो में test करेंगे MI soap dispenser में कि जो solid type का hand sanitizer रहता है वो काम कर पाएगा या नहीं और साथ के साथ liquid foam में sanitizer है वो भी काम करता है या नहीं तो साथ के साथ हम इसमें test करेंगे hand wash liquid काम कर पाएगा या नहीं तो इसको रखते हैं side में तो कुछ इस तरह से MI का soap dispenser रहता है नीचे की तरफ इसमें refill रहता है और उपर की और हमें यह machine देखना को मिल जाती है तो मैं इसको निकाल लेता हूँ तो कुछ इस तरह है कि यह machine रहती है और अगर मैं बात करूं इसकी bottle के बारे में तो कुछ इस तरह है कि bottle की packaging देखना को मिलती है तो इसको हमें उपर से cap को open करना पड़ेगा तब ही हम इसमें दूसरे liquid को भर पाएंगे तो हमें एक screw driver की मदद लेनी पड़ेगी तो इसको रखते हूँ में side में और screw driver की मदद से हम इसे open कर लेते हैं कि मैं ने वैसे अच्छा जगाड लगा रख है कि कोई दूसरा परसन इसमें liquid ना भर पाए लोग काफी solid दे रखें हैं इसमें तो हम इसको फिर भी खोल लेंगे क्योंकि इंडिया में जगाड तो चलता ही है तो आपको काफी सावधानी पूरवक इसके open करना पड़ेगा क्योंकि हमें दूआरा भी इसमें attach करना है अगर यह हैड इसका उपर से डाइमेज हो गया तो इसमें fit नहीं बैठेगा कुछ इस तरह हैं से हमें देखना मिल जाता है यह open हो गया तो इस liquid को मैं रखता हूं मैं इसको फिनिश कर देता हूं तो इसमें अल्मूष्ट सारा लिक्विड खतम हो गया है अब हम चैक कर लेते हैं जो हमारे पास यह लिक्विड रहता है लिक्विड फोम में यह हैंड सेनिटाइजर है तो इसको मैं open कर लेता हूं तो अपन करने के बाद कुछ इस तरह से इसमें मैं इंसल्ट कर लेता हूं इसकी नाली को तो इसको करते हैं साइड में तो कुछ इस तरह से हैंड सेनिटाइजर को बाहर निकालता है जैसे कि आप देखी रहे होंगे कुछ इस तरह से यह काम कर रहा है तो मैं आपको close up से भी दिखा देता हूं कुछ इस तरह से तो ज़्यादा अच्छी तरह से तो काम नहीं कर रहा इस लिक्विड में तो फिर भी ठीक है जुगार से काम चल जाएगा अगर आप इस लिक्विड को यूज करना चाहते हैं ज़्यादा ही लिक्विड को बाहर निकालता है पर इसकी बचारे की भी क्या गलती है यह तो फोम के चक्कर में बाहर निकालता है इसको कि पता इसमें कुछ होर भर रखा है तो अब हम सोलिड फोम में जो पतांजली के तरफ से आने वाला सैनिटाइजर है उसको यूज करेंगे और देखेंगे कि इसमें किस तरह से काम कर पाएगा या नहीं तो अब हम हैड को इसके उपर लगा देते हैं तो अभी तो सैनिटाइजर ही निकल रहा इसमें से अभी कोई लिक्वीड नहीं निकला तो काफी जोर लगा रही है मशीन पर कुछ अभी तक इसमें से कोई भी सोलिड फॉर्म नहीं निकल पाया यह सोलिड फॉर्म में काम नहीं कर रही तो इसको रखते हैं साइड में तो अब हम टेस्ट करेंगे इसमें जो संतूर company का hand wash रहता है कि वो काम कर पाएगा या नहीं तो इसकी packaging को मैं open कर लेता हूँ तो इसकी packaging को अब हम open कर लेते हैं तो कुछ इस तरह से open हो गया तो इस glass में हम इसको डाल लेंगे तो ये भी काफी solid form में है तो इसको डाल के देखेंगे कि ये इसको भी काम कर पाएगा या नहीं तो संतूर के liquid में हम थोड़ा सा water mix करेंगे और फिर ट्राइ करकर देखेंगे कि कि स्तरह से ये काम करेगी तो इसमें आदा liquid है और आदा मैंने पानी डाल लिया है screwdriver की मदद से हम इसको mix कर लेते हैं तो mix करने के बाद ये थोड़ा liquid form में बन गया है solid form से तो अब हम try करकर देखेंगे कि ये काम कि स्तरह से कर पाएगी या नहीं तो अब ये काफी अच्छी तरह काम कर रही है जैसे कि आप देखी रहे होंगे तो मैं आपको close up में भी दिखा देता हूँ तो काफी अच्छा काम कर रही है तो ये कई बार जैसे कि आप देखी रहे होंगे रूख जाती है तो इसके सैंसर पर फोम लग जाती है तो उस कारण थोड़ी दिक्कत रहती है तो पुछी तरह से काफी अच्छा काम कर रही है तो मेरा हाथ पुरी तरहाँ से फोम के साथ भर चुका है तो जैसे कि आपने वीडियो में देखा हमने MI soap dispenser में किस तरहाँ के liquid यूज़ करें और किस तरहाँ का उनमें response हमें देखना को मिला तो मैं आपको suggest नहीं करूँगा कि इसमें आप hand sanitizer यूज़ करें तो आप उसमें hand wash यूज़ कर सकते हैं वो भी इस तरह के form में होना चाहिए यानि कि जादा गाडा ना हो तो अगर इस form में रहेगा तो वो काफी अच्छी तरहाँ से काम करेगा जो MI के refill हैं वो काफी costly पड़ते हैं तो आपको market से buy कर लेना है hand wash को तो आप easily use कर पाएंगे अगर आप इस soap dispenser को buy करना चाहते हैं तो मैं description box में link provide कर दूँगा वहाँ से जाकर आप इसे buy कर सकते हैं उम्मिद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी और फायतेमंद लगी होगी अगर इस वीडियो आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल दी में उजगार करो subscribe कर लिए कुछी तरह के interesting वीडियो देखने के लिए